बॉलेवुड स्टार श्री देवी का निदन होने की सबसे बड़ी वज़े आई सामने नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत हैं दुबाई आखिर यह कैसे हो गया? बिलकुल फिट नजर आने वाली श्री देवी के 54 साल की उम्र में यूँच चले जाने से उनके फैंस सदमे में हैं उनकी मौत की वज़े दुबाई के होटल में कारगे करेस्ट फ्रदैव गती रुकना बताया जा रहा है हाला कि पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के बाद ही इसकी पुष्टी होगी उधर मुंबाई में उनके घर के बाहर फैंस जमा हैं मुंबाई के भरसोवा स्थित उनके बंगले में श्री देवी के अंतिमयात्रा की तैयारिया की जा रही है उनका शब आज दोपहर तक मुंबाई लाए जाने की उम्मीद है आईए जानते हैं श्री देवी की मौत से जुड़ी महत्वपून बातें बात्रूम में हुई थी मौत भारतिय दूतावास के हवाले स्थानिय अखबार खलीज टाइमस ने लिखा कि श्री देवी की मौत शनीवार रात करीब 11 बजे जुमीरा हमी रात टावर्स के होटेल में अपने कमरे में हुई थी बात्रूम में बेहोश होकर गिरने के बाद उन्हें दुबाई के रशीद अस्पताल लाया गया खलीज टाइमस का कहना है कि जब श्री देवी को अस्पताल लाया गया उससे पहले ही उनकी मौत हो चुकी थी इसलिए पोस्ट मौटम जरूरी वहीं दूतावास के एक उच्च अधिकारी ने बताया था कि यह एक प्राक्रितिक मौत थी लेकिन फिर भी स्थानिय कानूनों के मताबिक श्री देवी का पोस्ट मौटम भी किया गया हम दुबाई पुलिस के साथ उनके पार्थिव शरीर को भारत भेजने की प्रक्रिया पर काम कर रहे हैं देखें पती के साथ श्री देवी का आखिरी डांस प्रोटोकॉल के कारण हो रही देरी स्थानिय मीडिया का कहना है कि श्री देवी का पोस्ट मौटम पूरा हो चुका है और लैब रिकोर्ड का इंतजार किया जा रहा है अधिकारियों के हवाले से बताया गया था कि प्रोटोकॉल के मुताबिक यदि दुबई में हॉस्पिटल के बाहर किसी की मौत हुई हो तो इस जाग में 24 घंटे तक का समय लग जाता है पुलिस इस केस में भी यही प्रोटोकॉल फॉलो कर रही है मुकेश अंबानी का प्राइवेट जीट दुबई पहुंचा श्री देवी का शव कुछ घंटों में दुबई से मुंबई आ जाने की संभावना है इसके लिए देश के सबसे बड़े उद्योग पती मुकेश अंबानी का प्राइवेट जेट दुबाई पहुंच चुका है दुबाई प्रशासन की ओर से हरी जंडी मिलते ही श्री देवी की लाश लेकर यह जेट मुंबाई आ जाएगा इधर मुंबाई के वर्सो वास्थित भागे बंगले में श्री देवी की अंतिम्यात्रा की तैयारिया की गई है नहीं थी कोई दिल की बिमारी बले वोटेक्टर और बोनी कपूर के भाई संजे कपूर का कहना है कि जब श्री देवी की मौत हुई उस समय वे अपने कमरे में थी संजे का कहना है हम सब हैरान है क्यूंकि उन्हें किसी भी तरह की दिल की कोई भिमारी नहीं थी शाहरोक के साथ होगी आखरी फिल्म श्री देवी की आखरी फिल्म मौन थी जो पिछले साल 2017 में आई थी इसे रविवार उद्धिवार ने डाइरेक किया था और प्रड्यूसर थे श्री देवी के पती बॉनी कपूर फिल्म में श्री देवी के साथ अक्षय खना और नवाजोदीन सिद्धिक्की ने भी भूमिकाने भाई थी वही कबरे हैं कि शाहरोख खान की आने वाली फिल्म जीरो में वेबदो और मेहमान श्री देवी के निदन से भावुक स्मिती एरानी बोली एक्टिंग में मेरे अंदर की अभिनेत्री को किया इंप्रेस दुबाई में श्री देवी को अकेले छोड़ मनमोहन शेटी की बर्थडे पार्टी अटेन करने मुंबाई लोटे थे बोनी कबूर श्री देवी की ये आखिरी ख्वाइश होगी पूरी अन्तिमसंसकार में होगा ये खास